बोले आ रही है हमें आवाज आपकी तो फिर अभी जितने लोग भी आ गए हम स्टार्ट कर लेते हैं बाकी लोग कनेक्ट करते रहेंगे तो उससे बहुत इंट्रोडक्शन ले देते हैं तो हमारे साथ गेस्ट है सुमिट मलिक सर पाउंडर है प्पोडिंग के और मतलब सुम सर ने प्पोडिंग लॉंच किया था और प्पोडिंग में अभी तक 300 से अबव लोगों का 20 लाग स्विपर का प्रेस्मेंट लग चुकी है और सारी अच्छे अच्छी कंपनी में Google, Uber, Amazon, Nutanix, जो भी आप इमेजिन कर सकते हैं अच्छे आपने इतनी भी कंपनी सुनिए है सबसे पहले सर जो आज हमारी जितनी भी ओडियंस है आपे वो उन सब का यह मतलब मोटो इस वेबिनार का यह कि उनको उनके सारे टाउट्स क्लियर हो जाए और उनको एक अच्छा सा रोड मैप मिल जाए कि उन्हें कैसे त्यारी करनी है तो हम इसमें ओडियंस जो है फर्स् मैप आप मतलब डिश्क्स कर लीजे जो की एक बच्चा फर्स्ट एयर में है अभी और वो स्टार्ट करना चाहता है और उसके टार्गेट है अमजान गूगल टाइप की कंपनी तो उसको सर कैसे स्टार्ट करना जाए चीक है मेरे वाज आ रही आप तक यह सर स्क्रीन दिख पहले यह दिखते हैं कि क्या क्या important है स्टार्ट के लिए क्या क्या important है तो सबसे important मुझे लगता है डी असल को सबसे ज्यादा high variety रगता है दूसरे नमबर पर मुझे लगता है oops के बाद OS, DBMS, प्रोजेक्ट्स इन्हीं कहीं equal आजाते हैं प्रोजेक्ट इन पर डीटेल से बात कर लेंगे अब बाद में इसके बाद कुछ है चार वेचार भी है तो मुझे लगता है 80% तेहरी तो DS-EGO की होती है तो प्रपाद में 5-5% तो 5-5% नहीं बर्बार दो बाकी सब इसी में आ जाता है तो फिर भी मैं एक बच्चे को वेल राउंडड तयारी के लिए क्या बोलूँगा मुझे सबता है अगर मुझे बच्चा फर्स्ट एर सही मिल जाए तो मेरी उसके लेडवाइस क्या रहेगी पहले वो थोड़ी ब्रेट बनाए और अब सब कुछ थोड़ा खुड़ा सीखे फिर अपने इंटरस्ट के अरिया में एप्थ बनाए तो फर्स्ट एर के अंदर वो ड्यासल को से खुद को इंट्रड्यूज कर ले इसमें कोई लैंगविज मैटर नहीं करती जावा से करना जाता है सीखे कर ले पाइथन हुआ डिसकरेज करूंगा क्योंकि उसमें वो ट्राटिक नहीं है इंसे कर ले सी थोड़ी दौर इंचे रह जाए कि उसमें लाइबरी नहीं है मेरे सबसे प्रेफरेंबरी जावा या जावा सीखे के इंदर लोगोंगा कि सारी लैंगविज आने चाहिए कि एक लैंड़ जाएगा नहीं दौरत की कशलिए कि प्रोगा में बने चाहिए, कि तुम्हां टारांच को वेंगवारी जाईपर, कि व्रफ मैश्च को चाना चेहिए, कि वीम्रे। बहुत बैसलितर तो चलेगा फ्रेम बेहरा ह्यादा स्थेश्थ , तो नसको बीक्षा से नहीं हम तो ठेज़ ग्र्फोर्छल化 आती है! वहरा कि इसैम टानी पहलता प्रेम्वक्स लिधिन को ह्यासे नाउ्क पर कर काुट को हुं कि अद्रिकल कर लोगा, तो तुम ये जो टरीका ना शोचने का कि लांग्विज से जो हम फोकस करूंगा, तो मैं तो लांग्वेज के बचाए, तूल के लिए सबसे बढ़िया language क्या रहेगी तो first year मेरा ही कहना है DSLBO without caring about the language that you are doing in it every language is good enough oops वाली language मेरे प्लेस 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 जावा है मेरे प्लेस प्लेस जावा है बस मैं यह चाहता हूँ कि कोई oops वाली उठा लेना जिसमें oops हो और dynamic typing ना हो मैं आज जादा जनरिकली बोल पा रहा हूँ वरना मैं जनरिली यह बोलता था JavaScript और Python मत करो तो मेरा जो नफरत है JavaScript Python से data structure करने के लिए वो इस चीज़ पर है वो इस चीज़ पर है कि वो डाइनमिक है डाइनमिक है ना सेंस कि उनके इंदर int, long, string, टाइप स्टाटिकली डिफाइन नहीं है जो चेंज हो सकती है तो मुझे डाइनमिक टाइपिंग की language से थोड़ा लगे जा कि बच्चे को DS algorithm नहीं करना चाहिए और OOPS होना चाहिए language में तो C इस वज़े से कट गई और Python जावा सिफ इसकी वज़े से करना बिगिन टीजर वगेरा कि जोगी Python से बहुत ही इसली हो जाती है बट और उसका logic अच्छा होता है मदब बनी बनाई चीज़े मिल जाती है तो तुमें code गने और logic नहीं मिलता तो language allowed ही नहीं होगी अब तुम software development करो वो चाहे तुम web की करो चाहे तुम mobile की करो या आजकल तुम data science करने लगे हो data science की करो फरक नहीं बड़ता second year तुम development तुम मेरे साब से पहले दो year मैंने bread की year बोले है you introduce yourself to one kind of programming and you introduce yourself to another kind of programming ये bread sir तुम दोनों touch कर लिए ठीक है एक question sir ये जैसे sir second year वाला जो पार्ट है web, mobile और data science वाला इसमें direct jump किया जा सकता है या इसके लिए पहले DSL को कर लेनी चाहिए advantage होगा मेरे साब से advantage होगा अगर तुम DSL को करके तुम इसमें आ रहे हो तुमें advantage पक्का होगा कि उनकी DSL को लिखते-लिखते तुम थोड़ा तुम थोड़ा तुम थोड़ा तुम थोड़ा उप समझने लगे हो तुम्हारी अंगलियों पर कोड जचने लगा है या सीधा जिसे तुम वेब में आ जाओगे ना तुम बहुत जल्दी सीज़ा फोकस्ट हो जाओगे आउटूट प्रोड्यूस करने है आउटूट प्रोड्यूस करने है अच्छी वो है मोटिवेशन है लेकिन आउटूट प्रोडूस करने के टाइम पर ऐसा ना हो जाए कि तुम गुड़ कोडिंग प्राक्टिस या लॉजिक का महतर बहुत समझी न पाओ और खासका ना वेब में जैसे सोच के देखो majority of web application क्या होती है database से चीज निकाली थोड़ा सा उसको html बनाया और render कर दिया अब ये काम over and over again करोगे logic बहुत ने सीखने वाले हो tools and tricks बहुत सीखने वाले हो logic बहुत ने सीखने वाले हो इसके business पर सिर्फ web वाली skill की business पर Microsoft, Amazon, Fang, Fang companies को target होना मुश्किल होगा मेरे साब से DSL को में introduce कर case में आएंगे तो बहता रहेगा पर अगर किसी वाच्चे ने first year में web, mobile या data science सीधा कर लिया तो कुछ बगड़ा नहीं है अब वो second year में DSL को कर सकता है पर अगर वो उल्टा करना चाहता है तो इस फाइन बगड़ा नहीं कुछ नहीं है हाँ थोड़ा tough कर जाता है एक चीज में add करना चाहूंगा कि जो dev बाला पार्ट है अगर अगर आप अच्छे problem solver हो आपने DSL को आपको अच्छी आती है और आपने problem solving और logic building अपनी अच्छी कर लिए तो फिर आप एक better वेटर data scientist बन सकते हो Of course यह वाली बात से मैं बिल्कुल एगरी करता हूं मालूम कैसे जैसे मैंने भी 6-7 साल अपने करियर में web dev किया पर बिना data structure algorithm के बाद के बेरा किया और उसके बाद में आपने DSL को स्किल बनाई और अब जो मैं web में कर पाता हूं मेरे पास slightly ज्यादा tricks होती है मतलब अभी भी मेरी team भी है यहां पर जो DSL को बहुत नहीं करती है और सीधा dev करती है मेरी team भी हां पर जो है pep coding में software dev जो करते हैं वो DSL को नहीं करते है तो मुझे उनमें वहीवाल element दिखता है जो मैं 6 साल के experience पे software dev करता था जब मुझे DSL को नहीं आते थे तो मेरे पास भी कुछ tools and tricks कम थे उनके पास वही tools and tricks कम है अब मैंने खुद में वो आड किया तो मैंने वो फर्क समझा तो generally dev करने वाले बच्चे करते हैं कि DSL को की मिनाई हो जाती है बिलकुल हो जाती है पर DSL को करने के बाद करोगी तो तुम्हें दो ट्रिक्स जादा आती होगी जादा अच्छी कर पाओगी जादा पुखता कर पाओगी चीक है अब 3rd year को मैं बूलता हूँ 3rd year is your resume slash interest slash personal brand year इसमें तुम्हें अपना personal brand बनाना चाहिए यह उन colleges के लिए बहुत relevant है जिन colleges में बहुत साथी नहीं आती है जैसे अगर तुम्हाली college में Microsoft, Amazon, Facebook Facebook तो कहीं में नहीं आती है तो तुम्हें तुम्हें तुम्हारे personal brand की जरुत है तुम अपना personal brand बनाओ ताकि तुम्हें मौका में इसके साथ interview करने का और personal brand बनाने के लिए इससे अच्छा कुछ नहीं है कि तुम अपना interest pursue करो तो इसको में depth year भी बूलता हूँ जो तुम्हें first two years में जो चीज़े explore करी है ना पता करो मज़ा किसमें आया था इसमें मज़ा आया था क्या इसमें मज़ा आया था तो इस साल DSL को ही रगणेंगे और अगर डेव में जाद मज़ा आया था तो यहां पर मैं इसा भोलता हूँ कि इस year के अंदर बच्चों का split हो जाएगा कुछ बच्चे डेव में महारत हासल करेंगे कुछ बच्चे DSL को में महारत हासल करेंगे जो DSL को में कुछ करना चाहते हैं परस्टनाल ब्रैंड बनानना चसाथें लररिजू में भारी करना चाहते हैं उन्हें मैं हाइलि रॉक्णंट करूंगा कोड Ned्र कोडिव में ऺिरु बच्चे लिए परिदाएगं अगर तुम फाइस्टार शिक्स्टार बन गए ना फाइस्टार बनने के बाद जब तुम लिंग्दिन पे लोगों से रेफ्रेल मांगोंगे तुम्हे इंटर्व्यूज बहुत राम समिझ जाएंगे और अगर तुम्हें सॉप्वेड मज़ा है तुम इस ताल कोगा तुम ओ कर लिया है तो तुम किसी के लिए भी डालुएबल नजर आओगे जब फोर्टियर प्रेस्में उसके सामने बैट होगे तो डेवलों से मेरा यह है कि उपन फोरो जी सॉफ्टर नहीं कोशिच करो और इननी केस यह क्रैक्ट मैंना हो इसलों को मजा आया रहा था को यह मेरा यह साइब से थर्ड इयर में थोड़ा प्रोजेक्ट बेस लिए अन निगारे अगर आब बहुत ज्यूब्य़क्त करोगे और जहां पर लिए कर रही है वहां के बच्चे से प्राइवट वाले बच्चे को अपने आपको जाधा तयार करना पड़ता है क्योंकि बिलकुल करना पड़ता है तो आपको बेटर होना होगा वही मेरा भी 3rd year के बारो में की वर्ड मेरा ये है कि इंटरस्ट एरिया क्या है, मज़ा किसमें आ रहा है और पर्सनल ब्रांड यह अपना ब्रांड बनाओ, ब्रांड यह रिजूमे यह कुछ भी बूल दो. तो यह दोनों चीजों को मर्च करो, इंटरस्ट अपना एक्स्प्लोर गरो और अपना ब्रांड बनाओ. अब करके देखो वैब करके देखो ठोड़े टाइम करके देखो और आईडिया लेलो की सच में किसमें मजा आ रहा है क्योंकि मतलब वेस्ट हो जाएगा अगर बहुत जादा मजा नहीं आरहा होगा तो यह बिलकुल सही बात है थर्ड एर तो मज़ए के लिए ही होना चाहिए तो इसलिए अपने फर्स्ट दो एर में उनी ब्रेट्थ बना लो वो फर्स्ट एर में सब कुछ हूग के देख लो अब सब कुछ हूग के देख लिया अब तुम अब जिसमें मज़ा आया था उसको कमिट हो जाओ और उसमें करो बड़ी ऐसे ठीक है अब थर्ड और फोर्थ एर की चुटिया आती है यहाँ पर यह बड़ा इनको मालग से मार्ग करूगा तो इस दोरान मेरा यह सजिशन है बड़ा चाहे तुम्हें कॉम्पेटिटिव की थी या नहीं की थी तो वो कॉम्पेटिव वाली स्किल यहाँ पर नहीं करमा दोपाती क्योंकि मेरा भी एक टी है जो सिक्स्टार है लेकिन उसको यहाँ पर परिशानी पढ़ जाती थी वो ट्रिक वाले क्वेशन उसको भी वो ट्रिक्स नहीं सूचती तो वेदर और नॉट यहाँ कमिं फ्रॉम कॉम्परिटिव बाक्राउंड इन वेकेशन में लीट कोर्स है मोस्ट इंपोरेंट पांसो शेसो सवाल वो माइक्रोसफ विजरा टाग लगवा होगा सब के पचास पचास उठालो डीपी के पचास ग्राफ के पचास मीडियम हर्ड तुम्हें कर लेना चीए लिए लेटेड विकेशन में जी इससे लेटेड लिस्ट शेयर कर देंगे जो की यह जो मैंने हम दोनों ने भी साथ में करी थी यह वाले लिस्ट इंपर वाले लिस्ट यह तुमने भी कवर की थी यह हम क्या किता है पेज़ पर शेयर कर देता है अगर आप थोड़ी विराइटी कर लो एरे में थोड़ी विराइटी कर लो तो वह जादा हर प्लेटफॉर्म के कोश्चन्स है और मतलब पर्फेक्ट प्लेस्मेंट रप्रेश्ट यह और मेरे पास आपिकल्स यह भी तुम लिंक शेयर कर देंगे चैनल पे हमने यह लिंक लिस्ट के स्टाक के डीपी के हैंड रिटन नोट्स बना रखें तो यह बच्चों के काम आ सकते हैं तो उसके लिए बहुत प्लेस्मेंट में वाला है इनी चुटियों में तुमको बाकी की चीज़े भी कर ले नहीं होती हैं जिसका मतलब ऑपरणिंग सिस्टम, डेटाबेस, उप्स, सिस्टम डिजाइन अब इसके लिए एक और एडवाईज यह दूँगा कि OSDB में सिस्टम डिजाइन अगर तुम सिस्टा यहां पर चुकियों में पहली बार धंसे करूगी है, और नहीं पाएगा अच्छे से, तो चार साल है तुम पढ़ो बहुत देट में, इन तीन सब्जेक्टों को, इन तीन सब्जेक्टों को नॉलेज के लिए पढ़ो, OS, PPMS और OBS, इसमें एक एड करना चाहूंगा, तो मेरा परसनल सब्जेशन, OS, DBMS और CN, यह सब्जेक्ट, हां जी, हां जी, हां जी, हां तो मेरा परसनल सब्जेशन, OS, DBMS, यह है कि, जब सेमिस्टर में आपके OS सब्जेक्ट हो, जब DBMS सब्जेक्ट हो, जब CN सब्जेक्ट हो, तो उसको उसी टाइम बहुत अच्छे से कर लो, ताकि ग्रेड भी अच्छा आ जाए, और वो उसी टा आप रह जाए, पिरकों सभी, पिरकों सभी, अच्छा इसमें तुम एक चीज और बता सकते हो, जैसे तुमने आमेजन भी क्राक किया था, तुमने गेट भी क्रिया, तुमने ये दो चीज़े बहुत ही तोडू कर दी, आमेजन निकाला और गेट भी निकाला, चीक है, तो तुमने कैसे बैलेंस आउट किया, तुमने कहां पर ये गेट वाली तयारी को इंक्लूड किया, गेट की तयारी करते करते आमेजन कराक हो जाए, मैंने रहने जाए तो जब इनको जादा धंक से सुनता था, और इनको मैं धेहन देता था, तो उससे भी थोड़ा सा प्रिपेयर हो गया, उसके बाद मैंने क्या किया, जब मेरा सिक्स्ट समेस्टर था, मैंने मेरा ऐसा राय कि मैंने जो पूरा DSL को वाली जर्णी रही है वो स्टार्ट की है फॉस्ट एर खतम होने के बाद समर्विगेशन आपसे मैंने फांडेशन कोर्स किया था तो मैंने जो भी आपने कराया था थर्ड सेमिस्टर और फॉर्ट सेमिस्टर में वो पूरा रिव अब हम सेकेंड यर से स्टार्ट करना चाहते हैं क्या आप हमारी चांसेज हैं एमजान गूगल जैसी कंपनीज के लिए तो मैं यही बोलूँगा कि मैंने सेकेंड यर से किया था था थर्ड सेमिस्टर में डी एस बहुत अच्छे से करी जितने कोशन प्रैक्टिस कर सकते थ फिर इसके बाद जब थर्ड यर का जो फिफ्ट सेमिस्टर होता है उसमें कोट फोर्स बहुत अच्छे से कर लिया अच्छे कोंटेस्ट होते थे पूरा डेडिकेट कॉंपटेटिव और पैरलली जब मैं को समर विकेशन वाला पार्ट देख ले था तो मैंने उसमें थोड किया था और गेट के साथ साथ जैसे कि मतलब मैंने सबसे सबसे पहले क्या किया जब मुझे गेट स्टार्ट करना था सेकेंड एर खताम हो चुका था मैंने DSL को कर लिए तो सेकेंड एर जो विकेशन होती है उस ताइम मोसली किसी के पास इंटरंशिप अगेरा नहीं होती पर लोग फ्री होते हैं तो मैंने उस इंटरंशिप में कर लिया था इंटर्वी प्रक के लिए तो अब मैंने कर लिये 400-500 कॉश्टन प्रैक्टिस जो अभी लिस्ट तो इससे मेरी जो त्यारी थी सेकेंड डियर के एंड में इतनी अच्छी होगी थी कि मैं अगर अभी भी कंपनी आ जाए तो मैं बैठ जाओंगा डियर करी लूँगा प्रोजेक्ट भले अभी तो मैंने गेट की त्यारी पर फोकस किया तो आमाजन का प्लेस्मेंट वाला दिन था तो मतलब मैं गेट के साथ यह करता था कभी का बार दिसे मैं जब टाइम मिलता था तो मैं एक दो नहीं बैठा क्योंकि मैं गेट के साथ प्लेस्मेंट सेशन को बैलेंस नहीं कर सकता था तो मैंने थोड़ा सा पहले जो वो लिस्ट थी उसका जब मैं कोशन सॉल्फ करता था तो लोग यह भी बूशते हैं कि नोट्स बनाने चाहिए नहीं तो जब कोशन सॉल्फ करते थे तो बहुत डीटेल्ड नोट्स नहीं बनाने चाहिए पर हर कोशन में थोड़ी सी ट्रिक जो होती है ना या जैसे रिकर्जन का कोशन है उसमें तो वह मैं साथ-साथ एक कॉपी में बना लेता था ताकि थोड़ा सा लास्ट में देखने के लिए हो जाए तो जब एमजन वा परसनली बहुत जादा फील करता हूं कि इसे मेरे को कभी कोई नया डीपी का कोशन दे देता है तो जैसे मेरे को यह को पूछते भी हमद्द हो कि जैसे सर हमने एक कोशन ट्राइब करा आज कर लिया काफी टाइम दिया तीन महीने पास सेम कोशन मिल गया नहीं कर पा रहें तो स क्यों हो रहें हो उस्का आप भी आन्सर देते डिना मैं थाड़ा जो मेर मेरे मेरे पास नली वक přिरम मेरे कोशिश क करी की जो को चाहा रहा एप पूरा बनेगा कैसे तो उसकी लिएAt कि से मैंने आप से जब पढ़ा तो एक चीज हुआ थी कि मतलब इतना ज्यादा अच्छे रिकरजन कोई पढ़ा नहीं सकता है मतलब जितना हमने प्रैक्टिस करें तो यह होता है कि जैसे अगर बहुत अच्छा है तो बैक ट्रैकिंग भी अच्छी है तो ट्रीज के कोश्ण आपके लिए बिलकुल इजी हो गए और अगर गर्जन अच्छा है तो डी पी आपके लिए असान हो जाती है तो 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 मैंने यह चीज करी कि जब रिकर्जन बहला पाट था तो उसमें एक्टम ट्री बना के जैसे आप क्लास में कराते थे एक पूरा स्टाइक बनवाया इतना डीटेल में मैंने अपनी लाइस में कभी देखा ही नहीं कि रिकर्जन इतना डेप्ट भी होता है तो उसकी वज़े से मतलब मेरे कोई इंसाइट पैता हो गये थी तो जब भी मैं कुशन देखता था तो मुझे प आपने बहुत सारे कोशन पढ़ लिए गीक्स पढ़ लिए आपने 500-700 कोशन पढ़ लिए तो आपको रेपेटेटिव कोशन मिल गए और मतलब आपको इंटर्विव में याद थे वो सारे कोशन आपने बता दिये तो उससे भी कई बार को नहीं काम बनता क्योंकि जो मैंने परसनली फील किया है मतलब मेरे जो अधर फ्रेंड्स हैं जो गूगल वगेरा मैं मैं उनका एक्सपीरियंस मैंने लिया तो यह था कि जैसे गूगल जैसी कंपनी में कभी भी वो रिपीटेटिव कोशन नहीं पूछते हैं वो कभी नहीं पूछेंगे अगर आपने इंसाइ लेकिन लिए मैं बोलूँगा कि आमजन में रिपीटेटिव कोशन होते हैं तो अगर किसे लीड़ लगा रखा तो आमजन यह था निकल जाए अच्छा एक चीज और तो तुमने नोट्स नहीं मनाएं अगर नोट्स बनाए होते तो फायदा होता तुमको मैंने सर्फ मतलब नोट्स मैंने हलके फुलके बनायते इस तरीके से की एक कोशन से रिलेटेट वर ट्रिक लिख ली मैंने पूरा नहीं लिखा कि क्या पोड था मतलब कि ये कोशन में यह चीज लग रही थी बस इस तरह से जादा डीटेल ने तो बस नोट्स का यह फायद अब बूल लिया हूँ आप कैसे करूं मैं कि नोट्स बनाये तो नजर माल लो अब नोट्स नहीं बनाये तो दिक्कत आती है यह चीज लगती है चीज तो तो सर दोनों की डिफ्स हो गया और वो भी डिसकस हो गया कि अगर किसी ना फर्स्ट येर में नहीं स्टार्ट कर पाया सेकेंड डियर में तो कैसे करने अगर जो बच्चे अभी एकदम छे महीने बाद प्लेस्मेंट देने वादने उनके लिए क्या रोड में अप पर मैं यह कहता हूं कि कोई धर्ड येर के डिसेंबर में भी तयारी करना स्टार्ट कर रहा है तो भी वो फूर्थ हीर की ऑगस्ट में कोई भी वड़ी कमनी क्राक कर सकता है एंक्लूडिंग आमजन, इंक्लूडिंग माइक्रोसॉफ, इंक्लूडिंग ऐनिधिंग सिर्फ कि बात बोलेंगे जून है जुन निकल गया जुलाइम बोलेंगे कि भाया तैयारी बिल्कुल नहीं है कुछ नहीं आता और सपना तौना चनका है अब अगली फरवरी में ख्राक कर ले ना मतलब कि तखो जब तयारी ही नहीं है तब चाहे कोई कमनी आती रहे चाहे तौना प्रेसमें निकल गया तो निकल रहा है कोई बात नहीं और जिस दिन तयारी हो की तो इक ही ऑपरिशुनिटी बहुत है कभी भी तौल इट नहीं है, मेरे साब से फोर्फियर में भी कोई आ गया है ना ओबस्त में आ गया है सैंप्टेम्र में आगे जागा है, जो भी जॉइन करेगा अगले साल जुम में ही तो जुएन करेगा तुमारा पूरा एक साल पड़ा है तो आठी महीने के है, आठ महीने में तुम तैयरी करके, चार महीने में रफेल जोगाड़ कर, you can start at the best place for yourself. Amazon, Microsoft, कुछ भी. कहीं से बी start करके हैं. टीके, आठ महीने लगते हैं तैयरी करने के लिदर, all in all. वाठ्व मेने का मैं तुमको एक बर लेखा जो आ दे देता हूं. augun में टेस्ट कहा है पचास-पचास-पचास दिनों में उसके खुर तुम एक देनी कहा है। पशार इसो में पहले पचास दिन को मैं बनेने कुछ नहीं किया थो। पहले पचास देन, मैं बहुत दीएसे लगों की कोई बच्चा यह ना कह पाए, कि यार में अबाब पैसे तैयारी करूं, तो यह बना तो इसमें से कोई इसमें से कोई इसमें मैंने लाइन वाइस कुछिन आ रहे हैं, किसी भी कुश्चन में जाओ, इसमें पढ़ो, एडिटर में जाओ, एक क्वेशन सब्मेट करने को जुच कर, और अगर नहीं को से क्वेशन हुआ, तो सल्यूशन देखो, इसमें वीडियो रही, सल्यूशन वीडियो देखो, और यू सर्टिन विल बी अबल तू दू तो इस सवाल, डीपी के भी 20-30 बन गए, ग्राफ के भी 20-30 बन गए, स्टैक्व के 20-30 लिंक लिंक लिस्ट, बीस्ट, हैश्माप हीप, इसमें बार टच कर लिया, अगर एक कोशन दो दो कोशन सब के हर टॉपिक के पर ठाटिस कर लिया, ठीक है, हमने 20 कोशन पर टॉपिक रख इसमें ये फ्री रिसोर्स दिखता है, इसमें लेवल वन फांडेशन लिख रखा है, ये फ्री ओफ वस्ट है, इसके अंदर आकर तो सारे कुशन को सॉल कर सकते हो, सम्मेट कर सकते हो, एडिटर बनाऊगा है, चेक है, अब आते हैं हम सेकिंड पचास दिन हमें, ये पचास लेट कोड वाली लिस्ट, लेट कोड या आईपी वाली लिस्ट, बस्क्राइब बचास दिन में ज्यादा मेहनत लगेगी, लेकिन बन जाएगे, ये फचास दिन जो दूसरे पचास दिन नेना, पहले फचास दिन को 4-5 घंटे काम करते, एफिरी डे तो चल जाता। लेकिन इन पचास दिनों में तुमें 10-12 घंटे एवरी डेय काम करना पड़ेगा दस वारा तो जाद बोलो हूँ आठ दस घंटे एवरी डेय करना पड़ेगा हां मतलब ओन एवरेज आठ से दस कुश्चन अगर करेगा इंशान इतना टाइम रखेगा इसमें ना मेरा सजेशन पता है क्या है मेरा अजीब सा सजेशन बोलूगा जो शायद तुम्हें पसंद भी आए और तुम्हारे थाइकिन को सूट भी नहीं करता वो है रीड एंड सॉल्व कि मैं यहां पर ना थोड़ा थोड़ा रट्टा मर वा रहा हूं मतला मैं क्या करा रहा हूं क्वेश्चन का सल्यूशन पहले देख लोगे और हमारे बास ताइम थोड़ा कम है इसको अभी फशल्व करने के बाद रीड करें और जो लास्टियर में वो रीड कर ले सुल्यूशन उसके बाद सॉल्व करें इससे क्या होगा चल जल दी तो हो जाए यह वाले टाइम है इसके लिए तुम प्रिया करोगे तुम फांगनेशन पना रहे थे अभी तुम करें के लिए अभी फ्रेड गार्ड करें जो गुशन होकी है बड़ा सा बच्याना प्रसेंनि इंपॉर्टन कोम प्रस्वीट की आई इस में से लिए ट्रिक से अँपर में और प्रसन करने ये करें लास्त पचास दिन अब में पूकर बीड को रिस्त तरको तो इसके अंदर तुम्हारा कोड़ करेंगा इससे तुम नई प्रब्लम सॉल करने लाए कोज़े होगे इसमें एक कोशन आएगा कोई नई प्रब्लम जब सॉल करते हैं तो सार जैसे मान लीजिए कोशन पड़ा दस मिनिट कोशन थोड़ा सा समझ में आया एक घंटा उसमें और बताया अगर तब भी वो कोशन नहीं बना तो एक कोशन पर आईडेली कितना डाइम देना चाहिए दो गंटे खुटै कर लो दो गंटे में नहीं हुगा तो एक घंटा पढ़के करने के लिए लगा सकते है वारा खेंटे निम्हें पछासी सवाल करें तो तुमने जो coding acumen में किया वो तुमने वर्लम में खोडिया इंस्टेड मैं ही बूलूँगा तुम मैं बूलूगा दो गूंटे रखो डेर गूंटा ट्राय करो आदे गूंटे में रीड करो नहीं हुआ तो तुम पांच-छे-पांच-छे सवाल बन जाएंगे पचास दिन में तुम तीन सो सवाल लेके उठोगे तो तीन सो सवाल डीसे अगर टाइम कम है लास्ट के मुमेंट पर तो उसको पचास मतलब जिसे आपने पहले बोला कि अगर किसी बच्छे की पास ताइम है तो बैटर होगा वो पचास कोशन जादा अच्छे से करें इस्टेड ऑफ तीन से करने के और जब टाइम होगा जिसके बास टाइम है ना वो दोनों स्टेज सउल्ड आंड रीड मोड में करेगा पहले सल्व Darkness गरने कोशिश है और नहीं हुआ तो रीड और जिसकास टाइम गम है वो एक स्टेज इसकी read and solve mode में करेगा पहले सीधे solution पढ़ेगा उसके बाद solution पढ़ने के बाद solve करेगा तो third जो 50 days हैं उसके लिए मैं suggestion देना जाता हूँ जैसे question solve करना start किया तो मानलो 10 minute दे दिया question को पढ़ने में अगर 10 minute बाद एक तम blank हो मतलब यह दिख रहा है कि यह question में क्या ही language है कुछ समझ नहीं आ रहा तो फिर मैं सब्सक्राइब करूँगा कि और time मत बरवात करो और जो solution है उसकी शुरू की 2-3 line है पढ़ो मतलब idea लेने की गोशिश करो कि DP का गोशन है या back tracking का गोशन है फिर इसके बाद solution बंद कर दो दुबारा वापस आओ दुबारा उसको ट्राइब करो तो इसे क्या होगा कि अगर आप दो तीन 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 लाइन solution की देख कि फिर से ट्राइब करोगे तो at the end को question आप ही कर रहे हो ऐसा नहीं हुआ कि आपने सीधा solution पढ़ लिया क्योंकि कु अगर solution को तुम रट्टे की तरह से पढ़ोगे तो of course गरत है और solution से तुम knowledge निकालने के लिए बढ़ोगे skill निकालोगे तो of course तरह की तरीका है क्योंकि वो question आज बन जाएगा पर interview में नहीं बनेगा फिर अगर रट्टा मार लिए फिर जो last के 50 दिन बचाएं ना वो मैंने उसके लिए बचाएं क्योंकि बच्चे ने कुछ भी निकिया हुआ था तो उसका मतब उसमें OS भी नहीं करा होगा तो 50 दिन ने उसके OOPS, OS, Database, System Design, Projects वगेरा के लिए बचाएं है तो OOPS के लिए अगर Java की OOPS कर रहे हो तो OCJP बहुत अच्छी है उसके 4 चेप्टर पढ अच्छी है तो संचिजयन सर्थ सही है थोड़ा सा डीटेल चाहिए तो रविंद बागुर रवूला की वीडियो सही है आर बी आर बाकि लोग नपी टील भी देख रहे हैं आजकर वो डीटेल के लिए हो जाएगा पर आर्टिकल भी देख लिए जल्दी जल्दी में जो फ तो वो अगर आप पढ़के चले जाओगे तो इंटर्वीवर वही पूछेगा क्योंकि जब मैं आमेजन में था तो उस ताइम हाईरिंग द्राइस चल रही थी तो मेरी टीम मेंबर्स वगेरा इंटर्वीव ले रहे थे तो मैंने बहुत नोडिस किया यह चीज कि सब के प बहुत बार देखा मेरे से बोला कि मैं सर अच्छा काम करना आज के अवे पूछ लेना तो ऐसा भी होता है तो मतलब वो लोग खुद देखके जाते हैं कुछ कंपनीज हैं जहां पर प्रॉब्लम पूछने के लिए इंटर्वीव के लिए अलग टीम होती है जिसे गूगल म के पास इतना टाइम होता नहीं कि वो आपके लिए कोशन बनाए तो वो खुद आपको गूगल पर जो पहले कोशन मिलते हैं तो अगर वो पढ़ लोगे तो भी अच्छी एक ट्रेक है यह बिल्कुत सही डीबीमस के लिए कोई रिसोर्स जो तुम रिकमेंड करोगे डीबी तो मैं यह बोलूँगा कि अगर स्टैंडर्ड बुप जो है न वाते वगेरा उससे थोड़ा से देख लें अगर टाइम जादा है तो ठीग है अधरवाइस गीस का और संचित जैन सर का ठीग है एक मुझे इंटर्वी बिट का टुटोरियल बहुत अच्छा लगता है इस इसके बार W3 स्कूल से क्वेरी कर सकते हैं वहाँ पर ट्राय हो जाएंगी क्वेरी क्वेर का यह होता है कि मतलब वह यह नहीं है कि एकदम उसने पूछा कि 1NF क्या होता है और उनने बता दिया हो गया कई बार यह होता है कि उन्हें अगर नॉलेज अच्छी होती है तो वह होड़ा डेट में जाते हैं तो फिर पता यह होना चाहिए कि चीजे वर्प कैसे कर रही है ऐसा नहीं कि 1NF के चले गए मतलब यूज क्या है जिसे मेरे से टेबल दिखा देंगे इसकी कौन सी नॉर्मल फॉर्म में और बना उसकी 1NF कैसे कनवर्ट करोगे तो मेरे से जैसे एक बार कोशन पूस लिया था पिंग कमांड क्या होता है सीन में तो मतलब पिंग कमांड का जो नॉर्मली लोग पढ़ते हैं जितना गीक वगेरा पे तो उतना बदा दिया बड़ उतने से वह सैटिसफाइड नहीं था उसको यह था कि पिंग कमांड जब जाता है तो वह क कि कुछ चीज़ा ऐसी होती है कि अगर आपको उसको स्टोरी बनाके और मतला आपको मजा आ रहा है उसको समझने में कि असरियत में चीज चल कैसे रही है तो मैं यह बोलूँगा कि थोड़ा डेप्ट में चले जाओ कर अल्लों उसके बारे में थोड़ा और अच्छे लिए सिस्टम डिजाइन के हा से करते हो यार सिस्टम डिजाइन आज आशकल बत्चे कहा से त्यार करते हैं तो किसी कमपनीज में सिस्टम डिजाइन पूछ लेते हैं पर 90% कमपनीज में सिस्टम डिजाइन सर्फ इतना पूछते हैं कि इस्टाग्राम डेवलप करके दिखा दो सिस्टम डिजाइन बता दो तो अगर यूट्यूब पे गौरफ सेन वगरा के वीडियो देख लिए तो तो अगर आपका आट दिस दिन बाद इंडवी है तो दो-चार दस क्यूंकि मैंने बहुत बार देखा है कि वो लोग खुद व तो शिस्टम डिजाइन के लिए अगर आपको आर्टिकल बढ़ने में मज़ा आता है तो एजुकेटिव डॉट आयो का को बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है इसके अलावा अगर किसी के पास सच में जैनुरिली बहुत टाइम है और वो चाहता है एकदम एकदम फार त प्रीमियर सिस्टम डिजाइन आप सर्च करोगे तो आ जाएगी स्क्रीन शेयर करके दिखा देता हूँ मैं स्क्रीन सर मेरी शेयर होगी बस हो रही है हो गई है तो यह जब गुगल पर जैसे सर्च करोगे सिस्टम डिजाइन प्रीमियर इस रिपाजिटरी में मतलब उस बंदे ने हर जगे के जो बेस्स रिसोर्स है वह खटे कर रहे हैं मतलब यहां पर आपको वीडियो मिल जाएंगे हावर्ड वगेरा के टॉपिक्स को समझाते हुए तो मतलब यह पेस्स रिसोर्स है अगर किसी के पास टाइम है और टाइम नहीं है और बहुत ही कन्वीनियंट वे में कोई चाहता है थोड़ा सा कंटेंट तो फिर एजुकेटिव डोटाएंगे मेरे सर बहुत सारे फिरेंट्स थे जो मतलब जिन्होंने करी ही नहीं थी मतलब तच भी नहीं थी और वहां है और उन्होंने क्रैक करी और बहुत अच्छे से काम भी कर रहे हैं मतलब यह कुश्चन मेरे को बहुत जादा लोग पूछते हैं कि कॉम्पटेटिव के बिना क्या हो ही नहीं पाएगा बला इवन गूगल में क्या कॉम्पटेटिव तो गूगल का या किसी भी बड़ी कंपनी का मैं बता दू या तो तुम बहुत अच्छे कर देगा बड़ी असानी से पर मतलब एक दूसरा मोड भी होता है कि तुम जैसे अच्छी कर लो और प्रोजेक्स अच्छे कर लो मतलब जब डियसल को आपने कर रखी है तो आपके पास प्रोजेक्स भी अच्छे होने चाहिए या तो अगर अग्दम प्रोव हो या फिर आ मतलब एक तो प्रोजेक्स का मैं लेवल यह बुलूगा कि प्रोजेक्स का लेवल बिलकुल अगर आपका नॉर्मल भी है कि आपने एक वेबसाइट बनाई है या आपने एक विजुलाइजर बनाया है सब कुछ एक्सेप्ट होता है इंटर्वियर को को फरक नहीं पड़ता मतलब अगर चीज़ है अगर कर लोगे तो असान होजाएगा ठीक है पर अगर प्रोजेक्ट भीोदा न कर लोगे तो कंपनी में सरवाइज कर जाओगे क्योंकि कंपनी में जैसे मैंने छे महिने गांती है तो मैंने एक चीश वील करी है कि जो लोग सिर्फ करते हैं प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट छूते भी नहीं है तो उनको बहुत स्टार्टिंग में बहुत स्ट्रगल होता है तो फिर अ करते हैं पर फ्यूचर में वह अच्छा ही परफॉर्म करते हैं कि उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बहुत अच्छी हो गया है तो फिर अगर आपके पास टाइम है तो कर लो बहुत अच्छा है और मतलब के लिए मैं यहीं बोलूँगा कि DSL को अच्छी कर लो फिर सी सी डी तक बस प्रैक्टिस कर लिए बहुत है तो वह सबसे बड़ा जो फायदा होता वही होता है कि जब आपका कोई भी इंटर्व्य राउंड होता है तो वह ऐसा होता है कि एक से डेढ़ गंडे का उता और तीन कोशन होता है तो आपको आपने हमेशा कोशन कर लेते हो DSL क के बट आप में स्पींड प्रš那我們 में आपको दिक्कात हो सकती है तो फिर यह कि अगर आपने सर्किजिट की आपकर सिचानि पहले य हर बार स्टीन मैंनेजमेंट बंग जाता है से और एक इंटर्व्य जाती है की हां दो गंट केिंटीन कोशन है अगर आपको अपना चाप करना है तो कॉंपटेटिटिव के लिए अगर आप कर लोगे तो एक बच्छों कोई आ रही है क्या सर पहले दो बहुत सारी क्वेरी जो में कोश्चन से मतलब आल्मोस्ट पांपां सो लोगों पूछे हैं मतलब लिंग्डिन पर बहुत सारे मैसे है या अभी कोई लाइव पर चुच रहा है लाइव पे शर मेरे में लाइव शो नहीं हो आरे क्योंकि वो वह वॉइस को रखती है बार बार आच्छा मैं एक बार देख लेता हूं मूट कर लेंगे क्वेच्टन में दिख जाएंगे ना खम से खम है को रहा हूं म्यूट कर पर आपकर लेंगे, क्वेच्छन में देख जाएंगे, जी, तो यह है, देखे ज़रा, एक आपके लिए प्यारा रहा है, लव यू, लव यू, बच्चे आपको, इसारे सर मेरे दोस्तों है, ये अरित्य सिंग बच्चा पूछ रहा है, ये पूछ रहा है, कि रेफरल कैसे मै मांगूं, क्या HR डेपार्मेंट से रेफरल मांगूं या कैसे मांगूं रेफरल, कुछ हैं दोस्तों है, मैं Amazon का बता सकता हूँ, तो Amazon का ये कि आप LinkedIn पे कोई भी SD1, SD2 को अप्रोच करो, उसको अपना रेवी में फरवर्ड करो, और बात करो, मतलब मैंने अभी रिटेंटल कि जब मैं इंटर्न कर रहा था, तो मैंने अपने पांचे जूनियर्स को रेफरल दिया था, तो Amazon का रेफरल देना बहुत एजी होता है, बट कोई भी रेफरल आपको तब देगा, जब आप वर्थ होगे रेफरल गे, तो आपको पहले ता अपना रेजी में पास करना है, क पर मैं ये बोलूगा कि क्या केते, आपका कहाम है तो आप एक की जगे, दस-बीस लोगों को मेसेज करो, दस-बीस में एक अंडा रेफ्लाइज जरूर करता है, मेरे को भी बहुत मेसेज आते हैं, तो मैं कुछ को कर पाता हूँ, कुछ को रेफरल दे देता हूँ, कुछ को नहीं कर पाता हूँ, तो फिर सीधा सीनी है कि टार्गिट कर लो, पचास सो लोगों को अगर मेसेज कर सक्यों, क्योंकि आपका फॉर्मेट सेम है मेसेज का, एक बार आप मेसेज लिखो, कि sir I am from this college and मैंने ये ये कर रखा है, ये मेरे रेजिम में है, अगर आपको मेरी प्र potential पाया है और refer किया है, अगर company फिर आपकी profile HR के पास जाएगी, वो एक बार देखेंगे, अगर आप वर्त लगोगे तो फिर वो आपको call कर लेंगे, तो फिर referral LinkedIn की थुरू कर सकते है, ये वाला question है, क्या internship mandatory है, क्या mandatory है, fang companies के लिए, नई, मतलब बहुत सारे मेरे ऐसे friends थे जिन्होंने कभी कोई internship नहीं करी थी, सीधा fourth year में, सीधा एकदम Amazon और सीधा Google निकाली है, और मतलब अगर आपके पास projects अच्छे है, मतलब एक चीज़ आजाती है, कि आपने थोड़ा बहुत experience है काम करने का, तो अगर आपके पास projects अच्छे हैं, तो फिर मतलब अगर internship नही आता है, नहीं करता intern, तो भी fine नहीं है, अब ये एक बच्छा पूछ रहा है, ये मतलब ऐसा बोल रहा है, CP नहीं करेंगे, competitive नहीं करेंगे, तो online round clear ही कैसे होगा, मतलब ये ऐसा zoom कर रहा है, कि CP ये बिना online round clear ही नहीं हो सकता, online round क्लेर ही नहीं हो सकता है, online round DSL पर होता है, और इतना ज्यादा tough नहीं होता है कि, मतलब court forces level की CP नहीं चाहिए होती है, lead court जैसे question आते है, lead court पी जैसे question पड़े हुए है, जो सरने list बनाईए, exact same question आते है, Amazon में एक एक जो question आया था, वो सारा करके था, मैंने class में कर रहा था, और वो जो list है, उसके बाहर कोई question नहीं था यह कह रहा है, CGPA पूछा एक बच्चा, how much does CGPA matter, CGPA का scene ऐसा होता है कि, अगर आप किसी बड़े college में हो, कोई company आई, online round उसने त्रो किया, 100 बच्चों ने सारे question कर दिया, तो उसको इंटर्व्यू नहीं लेंगे, उसके बाद वो CGPA पे sort करेंगे, शुरू के 10-10 उठाएंग फिर इंटर्वी रहेंगे, फिर इंटर्वी रहेंगे, पट अगर मतलब जिसे नॉर्मल आप कहीं भी जा रहे हो, तो जैसे Microsoft में अगर आप अप्लाई करते हो, तो आपकी साथ से नीजे से होगी, तो आपकी profile पहले ही reject हो जाएगे, कुछ companies को CGPA बहुत चाही होती है, पर Amazon अगर आपकी 6 है, साड़े 5 है, सब चलेगा, Amazon के लिए मेंली DSL को important है, प्रोजेक्ट भी वो, अगर आप DSL को नहीं बता पा रहे हो, तो थोड़ा वाग प्रोजेक्ट पूछते हैं, बाकी अगर DSL को के सारे question बता रहे हो अच्छे से, तो फिर वो, उस domain में जाते हैं, इस क्या हैं, इस लिए 1 50-day strategy is sufficient एक का में बता हैं, वो नहीं समझता हूं, वो और से प्रोजेशन के लिए हुँआ हो है तो बचच प्रेंकलर में प्रें कि लिए हृ स्प्रिंक लौदा कुमीं को में प्रेंकलर में प्रेंकलर को खाए तो तो नहीं में बताता हूं अगरा था ह तो उनमें नॉर्मल ही चल रहा है, स्विंकलर में वन फिर डे से बात बन रही है, अर्सीजियम में मुझे ऐसा लगता है कि बड़ा आर्व वच्चा ची होता है, बीसल गोबी चाहिए, बीसल को बीचे चाहिए, और समें एक्स्टर गर ग़ए भी किया हो, वो सही सही साबना ह चाहिए, काफी कुछ उसका, चाहरो तरब से कवर्ड होना चाहिए, चीक है, अब तुम्हारे लिए कोई क्वेस्टिन, कुछ कंपनीज के ऑनलाइन राउंड जो होते हैं, वो ज्यादा कॉम्पूटेटिव पर फोकस करते हैं, तो उनमें से ही कोड़नेशन एक है, बड़न हैं, वो वन टू परसेंट कंपनी हैं, बाकि सारे DSL को के राउंड ये अपने सबके, और हैं हमारे पास, ओके, स्टार्टप्स के लिए एक बच्चा पूछ रहा है, स्टार्टप के लिए कुछ अलग करना होगा, क्या, स्टार्टप के लिए कि प्रोजेक्ट अच्छे किये हैं, तो स्टार्टप को मतलब बड़ी चाहिए है, बड़ी स्टार्टप्स में थोड़ा सा प्रोजेक्स का ज अगर आप बीटेक हो तो फिर बहुत कम उपनिंग्स होती है और बीटेक प्रिफर भी नहीं करते देटा साइंटिस के लिए तो मास्टर्स थोड़ा ज़रूरी होता है भले आपने बहुत अच्छी भी कर रखिये डेटा साइंटिस तो बलब डेटा साइंस जितनी भी आपको प्रमोटेट मिली है मतलब मार्केट में वह ज्यादा था ट्रेनिंग कमपनी ने प्रमोट किया उसको हर बच्छा डेटा साइंस में लग जाता है पर वह तुम्हारे अपने इंटरेस के लिए काम आ जाएगी बट तुम्हें उससे जॉब डेटा साइंटिस की बीटेक के ब लास्ट येर एक बंदा था भी प्रफटिंग में होगी बीपी आईटी का इसी का उसने स्टाइटेजी से अमजन निकाला था ये तुम्हारे लिए क्वेशन पूचा बच्चे ने अमजन वाले कॉलेज का नाम देखकर ही एजेक्ट तो नहीं करते ना नो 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 मैं हमारे से तो और जितने आईपी को अगयरा हैं इस बार मैं अमजन का बताऊंगा मैं इंटरनल बात एक बता रहा हूं कि मैंने जितना अपने बात किया तो इस बार उन लोगों ने आईटी से बच्चे का मायर किया थे उनका एक बैंड़ थी की पैतेस से से जादा बच्चे अचा यह शेकरती वारी पूछ रहे हैं कि 4th year के पासा उठ वठ हैं उनके लेगो इस कारजी है क्या इनके लिए मेरे ने जानवरी के अंदर जानुवरी में हम एक लांच करेंगे तो उसमें हम 15,000,000 का कमेट करेंगे, तो हम 15,000,000 से उपर प्लेस करेंगे, टेस्ट लेके सिर्फ 25 बचे उठाएंगे, छे महीना पढ़ाएंगे, और मेरा इसा कहना है की, पोस्पेड है, और फ्कॉर्स कि तुम्हे पहले पूछ देना निए, छे महीना पढ़ाऊंगा, और सबस्क्राइब तो यह बिल्कुल जीरो पेमेंट है, कुछ नहीं लेंगे पहले, सारे का सारा बात में लेंगे, तो यह रहेगा, यह तो यह तो आपने से विराइटी के देख सकते हो, में टेस्ट करेंगे, अच्छा यह अमन गोर बच्चा पूफ रहा है कि क्या हम से थोड़ी विराइटी, companies के विराइटी कम हो जाएगी, कुछ companies python allow नहीं करती हैं. आ मुझे वही DSL को का issue लग रहा है, और कुछ complex code कोड करने में थोड़ी दिक्कत भी होगी, C++ लोग help कर सकते हैं, मतलब community vast है DSL को की, code मिल जाते हैं लोगों के समझने के लिए पर python में कम बचते हैं. प्रिंस दुबारा सवाल पूछ रहे हैं कि project बहुत important है या DSA की good knowledge enough रहेगी? मतलब it is important but DSA is first priority. DSA is first priority, उसके बाद project है. अच्छा, अब यह पूछ रहे है, basic project e-commerce type के चलेंगे resume में? सब projects अब चलेंगे बस तुमने बनाये हैं और तुम्हें end to end पताओ कि वह project कर क्या रहे है? गरगन यादव पूछ रहे हैं कि lead code से कैसे question select करें? तो मेरे का गरगन ऐसा topic चूज करो, DP चूज किया और DP का list बनानी start करो, medium hard. मेरे सब आठ topics हैं, DP, graph, trees, stack queue, link list, hash map heap, और ये grid bit manipulation, तो टाग से filter मारो, difficulty पर sort करो, और question करने start करो, और जाते हैं, आप अपने बनादेबल हो लाँ तो सबढ़ लोगन होगी है topic रहे है? राइनमली भी select कर सकते हो, तो हर third question कर ले, sort मार ले, easy say difficult की तरफ, एक question कर ले, दो छोड़ दे, एक question कर ले, दो छोड़ दे, तो randomly भी कर ले, I think, चलेगा us, कि सब्सक्राइब कोई नहीं बरासाइब, वहीं नहीं पराइदा, 700-800 पर शायद ही कोई करता हो Delhi में, 700-800 पर बहुत हो जाते हैं, सब्सक्राइब करें तो इसके वारें तुम्हारा का कहना है कि कैसे रिस्ट करेंगी हम अभी हाइरिंग थोड़ी काम हो रही है तो कंपनीज की जो ड्राइफ पड़ी भी है अगर किसी साइट पर तो वो हटाना भूल गया है बाकी बहुत सारी कंपनीज हाईरिंग थीज पर है तो अभी मैं बहुत बहुत होगा अच्छा यह मेरे लिए एक क्वेशन आया है लेवल अप कब तक अप्लोड कर दूँगा ब लेवल अपर आईपी दोनों कंपाइंड मैंने खुद को डेडलाइन दे रखी अक्टोबर थर्टी तक छेसो सवार डाल गूंगा जो लिस्ट दी अभी ग्रीन लिस्ट यह सारी सारी सौल करके लेवल अपर आईपी के नाम से इनका अब कंबाइंड को सुना रहा हूं इसक सारे क्वेश्चन मैं अक्टोबर थर्टी तक सारे डाल गूंगा कि रिकर्जन और बैक्ट्रेकिंग एक बार मुनलब सरकेट वीडियो देखके देखो एंग्वीन और आईटना मेस टाइप कुशन तो तो तुम्हें अपने आप अलज दिल जाएगा कि रिकर्जन वगेरा कितना मतलब नेक्स लेविल पढ़ा है ये डल चुके है रिकर्जन और बैक्ट्रेकिंग अल्रेडी अविलेबल है ये मैं दुबारा से एकबर स्क्रीन शेयर करके दिखा दूँ अगर क्योंकि ये अविलेबल है ये पहले वाले रिकर्जन ये रिकर्जन में थर्टी क्वे कर के देखाए बहुत अमेजन लगेगा तुम सॉब्न करों कर के देखा दक श्तारलने लेगां तो इस में अभी सब्स्क्रीन कहां करें तो इस एचाल्या बहुत ही बढ़िया सवाल है यह मैंने भी बहुत जादा यह चीज नोटिस करिए कि जैसे सर लब कुछ कोशन्स ऐसे होते हैं कि जो आप आप करा देते हो और मुझे लगता है बैक ट्रैकिंग तो एकदम सबसे इंपॉर्टेंग बैक ट्रैकिंग डीयस का वजीर है जिसमें वो कर लिया उसके लिए ट्रेजरी सब ग्राफ सबसान है डीपी ट्रीज और ग्राफ तीनों में असिस्टेंस मिलेगी अगर तुमारी बैक ट्रैकिंग प्रके जो कंपनी डार्गिट कर रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा देख लेना कि जैसे आमजन डीपी जादा पूछती है माइक्रोसॉफ लिंकले जादा पूछती है तो टॉपिक सारे प्रिपेर करना चाहिए ऐसा कुछ नहीं का सा सकता पता जला आप इंटर्वियू में और गूगल का इंटर्वियू आप से सिर्फ और सिर्फ उसमें सारे कोशन डीपी के ही पूछ लिए क्योंकि डारेक्ट टाइव अगेरा में कई बारा से होता है कि सारे कोशन ही डीपी के पूछ लेते हैं तो ऐसा नहीं करना तो टॉपिक मतलब डीपी जैसे टॉपिक तो म पूछ लिया है तो उससा जवामरी देना होगा वो मुझसे पूछ रहा है क्या कोर्स बाय करना ज़रूरी है यश पूछ रहा है इस निसेसरे टू बाया कोर्स फॉर फ्री वीडियो नहीं बेटा बिल्कुल भी नहीं तो हमने यह स्ट्राटजी का शिफ्ट लिया है केपको पूछ नहीं है हम कोई not for profit नहीं बने है हम अभी भी for profit organization है ऐसा इसलिए कर रहे है मुझे लगता है content से बड़ी कोई marketing नहीं है हमें लगता था हम पढ़ाने में अच्छे है तो हम अपना content दुम्या को free में दे ले अब दुमको लगता है यहां पढ़ाई जाती है word to word वही चीज में यहां वीडियो में डाल रहा हूं फरक क्या है एक नजरीय से उसका discussion करके डाल दिया अब तुमको नहीं समझ में आई बात अब तुम्हें पूछना भईया इसका वो वाला ट्री बना दो अब तुम वीडियो के साब नहीं बोल जाता तो मज़ा आजाता मेरा दिमाग बढ़ जाता मुझे समय में आजाता वो बात मतलना 50% learning content से होती है 50% learning interaction से होती है और दूसरे बच्चे सवाल पुछते उस interaction से जो तुम सवाल पुछते उस interaction से वो में सवाल होती है तुमसे recorded में webinar इसलिए मुझे superior product होती है slightly webinar recorded के कई बार ऐसा होता है कि कोई question पढ़ा और उसका top-down tree तो समझ लिया पर ऐसा लग रहा है कि इसका जो bottom-up tree है वो नहीं बन पाएगा तो इसका ये बदा दीजिए bottom-up भी तो आज़ा है जो तुमने पढ़ा था इतना ही मैंने पढ़ाया था इतना ही तेरको तुम्हारी बाग जितने भी बच्चे दे और कार्थे वगरा जितने भी बच्चे दे सब बड़ी-बड़ी companies में place हुए मतलब एक भी बंदा unplaced नहीं है उस batch का पहला था निश्था निशिता वो इतने बढ़िया-बढ़िया पॉइंट निशिता गूगल चली गई इतने बढ़िया- तो एक सर थोड़ा वैसा कोशन था रिज्यूमे मतलब से रिलेटेड तो लोगों में यह पूछा है जैसे वेब है एमल है और दो-चार जितने भी में टॉपिक है तो सब में हाथ मार की सब के प्रोजेक्ट होना चाहिए रिज्यूमे में या फिर अगर एक टॉपिक के भी है तो चलेगा मेरे जाब से एक टॉपिक से भी चलता है मुझे तैसा बखता है कि तुमने तो फिर भी वेब के बारे में बोला मैं तो यह कह रहा हूं कि अगर तुम दीएस के भी प्रोजेक्ट बना लिए ना तो वह कोई वैल्यू आट नहीं कर रहा है चार प्रोजेक्ट अगर कोई कंपनी स्टाइप का तो बोलो देखते हैं कि रियक्ट में अच्छा है बंदा आया इसमें तो उसके बेसिस पर ले लेते हैं पर यहां पैसा क्यों तो उनका कहना था कि जिसे आमजन है यह जो यह लीड करती है अपनी टेक को जो भी टेक पे है वो जैसे अगर आप बात करोगे उबर की तो उबर टेक्सी वाला प्लेटफॉर्म को लीड करती है से पीछे चल रही है आमजन को लीड करती है फिर काट पीछे से तो क्या होता है कि जो नई स्टार्टप है नए कंपनीज है उनको जो प्रॉब्लम्स आती है वो टेक लीडर सॉल्व कर चुके होते हैं उनकी जो प्रॉब्लम है वो गूगल ने आमजन ने माइक्रोफ ने कि खबराने वाले जो बंदे नहीं होते है वो नए प्रॉब्लम्स रोच कर रहे होते हैं तो यह मेरे लिए बीया है लुगा यह वालग प्रॉट्टिव नहीं था वाभी यह सौन मेरा कि क्यूं वो गूंड़ बंदा हायर करना चाहेंगे विस्मेक्सेंस तो अचे लिगे पचाश-पचास दिन थे ना, इनके ओपर हमने कोर्स बना रखे है, पहले पचास दिन पर एक foundation नाम का course बना रखा है और दूसरे 50 दिन पर एक level up नाम का course बना रखा है और 30-50 दिन पर अब एक interview prep नाम का course बना रखा है ये 3 course हमने बना रखे है हम इसके अलावा web dev पढ़ाते हैं तो जो कह रहा हूं मैं वो ये कह रहा हूं सबका ये भी 50 classes होती थी सबका पूरा पूरा content free कर रहे हैं कुछ कर चुके हैं कुछ रोज वीडियो बना के डाल रहे हैं तो हम December end तक December 31 तक everything would be freely available जो भी pep coding produce किया होगा आज तक सारे का सारा free डाल चुके होगे ये अल्यड़ी हो चुका है इस टाइम पर ये दोनों चल रहे हैं parallel में चल रहे हैं इन दोनों को डाल रहा हूं इनकी date है October 30 और इसकी date है December 31 December 31 तक इसको भी डाल देंगे तो हम जो भी पढ़ाते हैं सारे का सारा free आ चुका होगा YouTube के उपर free होने के बाद अगर तुम हमसे जूम के webinar में पढ़ना चाते हो उन batches को लाइफ बैच कहते है जूम वेबिनार, लाइफ बैच टीचर सामने बैटा होता है टीचर पढ़ाता है तुम सवाल पूछ सकते हो वो paid रहेंगे या हम of course कभी center में पढ़ाएंगे अभी तो करोना की विए center बनता है center में पढ़ाएंगे तो वो paid रहेगा content सारे का सारे दे दिया वीडियो देखो question solve करो ये free है अब तुम हमसे doubt पूछना चाहते हो teacher का time लेना चाहते हो वो paid है क्योंकि देखो teacher का time लगेगा तो वो paid बनेगा कहां ये free content डालूँगा मैं वो दुबारा दिखा देता हूँ ये home page है तुम्हारा free resources पे click करो home page पे पहले ही screen ये दिखती है ये paid courses है ये free resources है यहाँ click करो तो तुम यहाँ पहुंच जाओगे यहाँ पहुंच जाओगे free resources में तो ये वाला already complete है तो हमारा सारा content December 31 तक यहाँ पर आपको freely available मिला करेगा तो इसके अंदर क्या क्या available है इसके अंदर ये चीज़े available है देखेगा जरा यहाँ जा सकते हो question खोल कर question submit कर सकते हो यहाँ जाओगे तो मैं question video मिल जाएगी question का description पढ़ो editor में जाके solve करो submit दबाओ नहीं समझ में आये तो solution tap पे जाके solution देख लो और solution video देख लो जो paid बच्चा है वो extra क्या कर पाएगा उसको यह doubt support मिलती है यहाँ से editor वो यहाँ से doubt support भी खोल सकेगा वो यहाँ नहीं होती है वो my classroom में होती है आपको आपके doubts ले पाते हो इदर से यह रहा doubts तो यह खुल जाता है और तुम यहाँ से doubts launch कर सकते हो doubt support लाँच हो जाएगी तो जो तुम्हारे doubts ले रहा है तुम्हें यहाँ पर draw करके पढ़ा सकता है और यहाँ से कुछ draw करके पढ़ा सकता है यहाँ पर तुम को कोड करके submit करके चीज़े दिखा सकता है जनरली हम जूम मीटिंग से ही कर रहे हैं वैसे पर उनके यह doubt वाली चीज़ और रहेगी extra coming back तो इसमें पर यह चीज़ मैं थोड़ा आड़ दरना चाहूंगा मैंने online courses भी किये हैं आज इतना content पढ़ाया जाएगा पढ़ना पढ़ेगा और जो आज के 6 question मिले हैं homework में क्योंकि बाकी class भी कर रही है उस पर discussion भी होता है तो फिर वो करना है तो इसलिए मेरे को personally बहुत जादा center वाली चीज़ अच्छी लगती थी तो मैं center पर जाके ही करता था में नहीं क्या बूल रहा हूँ अगर किसी में बहुत self-disciplined है जो बच्चे बच्चे भी देखे हैं बहुत बच्चे बच्चे बहुत होता है तो जो बच्चे disciplined है उनको center आने की जरुत नहीं है घर बैठें content word to word वही दे रहा हूँ जो content यहां पर पढ़ाया जाएगा इनको बच्चे यहां आगे पहले ही बताऊँगा कि मैं एक भी चीज़ एक्स्टा नहीं पढ़ाँगा वही पढ़ाँगा जो यूट्यूब पढ़ाएगा तो जब पढ़ा वही रहे है जिसमें डिस्प्लीन वह घर से पढ़ ले और जिसको लगता है कि फ्लो बनाने में हेल्प मिलेगी या तुम्हें और बच्चों की स्मार्टनेस चाहिए यह तुम्हें टीचर से क्वेरी लेनी है तो तुम सेंटर पे आजाओ या लाइव बैश दे लो पुछ फ्लो बनाने में जो जिसे वो जावा में मना रहा हूँ चाहिए और C++ बनाओ लेकिन इस साल नहीं मेरी जो प्राइमरी रंगे जो जावा है तो इस साल जावा में मना रहा हूँ C++ में एक लेसाल बना दूगा चाहिए यह वीडियो जहां मिलेंगी कर सकते हैं से मीटिंग को फ्लोज है किसी का कोई डाउट हो तो पूछ लो मतलब सब कुछ कबर करी लिए है लब सारे एफिक नोट डान भी कर लेते हैं में साइड में वही देख रहा हुआ एक बार आप देख लो आपको कोई नहीं कोशन देखें नहीं तो दो तीन मिनिट में से अब बच्चे पूछ रहे हैं सेम ही पूछ रहे हैं कि सी प्लॉस है की नहीं में प्लॉस सपोर्ट करता था ऐब धर मैंने जा उमें बनाई हैं दो तो मेरा यह रहता था कि सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब ने सारी लेंगविजिस कॉल दी किसी में भी कर लो जावा कपर मुझे एक बेनिफिट हुआ था अमजन में क्योंकि आमजन में ज्यादातर काम जावा में होता था तो फिर मतलब अभी यह लॉक्डाउन हो गया इतना ज्यादा टाइम रहता नहीं था तो जावा पहले से आती थी तो कम से कम एक एक एक्स्टा चीज नहीं सीखनी पड़ी वह बैलेंस होगी क्योंकि सारा काम करेंगे लिंक सारे शेयर करवा दोगे तो मतलब लास्में में बोलूगा कि यह जो यूटीब चैनल है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे रिसोर्स और हर चीज़ के लिंक आ जाएगी इसके अलावा यह वाला जो चैनल है यह आई ट्रपली वालों क्या लुक्त है उनका यह की वो से सड़्ूगल को करने वाले उनके इंटरrons दालेंगे तो अगर आपको और देखना եो मसुक्त सुद्प्रिक्शिर्ट सेब्तने हैं yes sir okay thank you very much thank you sir bye bye